अम्लों व क्षारों की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को क्या कहा जाता है? तो अम्ल और क्षार की अभिक्रिया के स्वरूप बने पदार्थ को लवण कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी लवण राइट आंसर हो जाएगा। और आपसे उदासीनीकरण क्रिया में क्या बनता है? जो उदासीनीकरण प्रक्रिया होती है इसमें आपका लवण एवं जल बनता है। तो, तो बिल्कुल सही आंसर है आप सभी का, उदासीनीकरण प्रक्रिया में जो है लवण और जल बनेगा। ठीक है, सबसे शुद्धतम जल कौन सा होता है? समुद्र का, वर्षा का, नदी का या कुएं का? तो सबसे शुद्ध जल होगा आपका वर्षा का जल। ऑप्शन नंबर यहां पर भी वर्षा का जल ये सबसे शुद्धतम जल होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रश्न के लिए <clears throat> सबसे शुद्धतम जल के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया आपसे तीन सौ तिरपनवा क्वेश्चन है कि शुद्ध जल कैसा होता है? शुद्ध जल कैसा होता है? अम्लीय, क्षारीय या फिर उदासीन? तो आपका जो शुद्ध जल होगा ये आपका उदासीन होगा, मतलब इसका पीएच मान होता है सात, करेक्ट सात। सात से कम अम्ल होता है, सात से अधिक क्षार होता है। और शुद्ध जल रहेगा तो उसका न वो ना ही वो अम्लीय रहेगा ना क्षारीय, उदासीन रहेगा, सात रहेगा उसका पीएच मान। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, मलेरिया परजीवी को नष्ट करने में प्रयुक्त औषधि कौन सी है? <clears throat> मलेरिया परजीवी को नष्ट करने में प्रयुक्त औषधि, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं बिल्कुल याद कर लो, स्टार लगा लो उस क्वेश्चन को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्लोरोक्वीन, एस्पिरिन, मॉर्फिन और पेनिसिलिन में से क्लोरोक्वीन ऑप्शन नंबर ए ये यूज होती है मलेरिया परजीवी को नष्ट करने में प्रयुक्त औषधि। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्लोरोक्वीन ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अगले प्रश्न में पूछा गया है कि किसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा सबसे अधिक होती है? पिटवा लोहा, ढलवा लोहा या इस्पात, या फिर सभी में समान होती है? तो कार्बन की सबसे ज्यादा जो मात्रा होगी वो आपकी होगी ढलवे लोहे में। ऑप्शन नंबर बी में आपको ढलवा लोहा दिखा है, इसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा सबसे अधिक होती है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा <clears throat> ये किस पर निर्भर करेगी? जो आदर्श गैस होती है, आइडियल गैस, आयतन, दाब, ताप या सभी पर। तो उसकी जो आंतरिक ऊर्जा होती है, आदर्श गैस की बात हो रही है, ये आपकी टेम्परेचर पर या तापमान पर निर्भर करेगी। ऑप्शन नंबर सी टेम्परेचर या तापमान प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा या रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी एक से बढ़ के एक क्वेश्चन है, चाहे एमटीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे सीटेट की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, स्टेट लेवल में पटवारी, कांस्टेबल वगैरह किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी राज्य के हो, छपे मिलेंगे ये क्वेश्चन आपको पेपर में, इतने शानदार क्वेश्चन है ये। कुकिंग गैस किसका मिश्रण होता है? <clears throat> मोस्ट आईएमपी एक और क्वेश्चन, तो कुकिंग गैस ये आपका ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है। ऑप्शन नंबर डी ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है कुकिंग गैस। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया आपसे कि सबसे कठोर पदार्थ, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं हीरा, प्लेटिनम, चांदी और एल्यूमिनियम, इनमें से सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होगा? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इस, इसमें से सबसे कठोर पदार्थ होगा आपका हीरा।
हीरा जो है सबसे कठोर पदार्थ है। ऑप्शन नंबर ए, हीरा जो है सबसे कठोर पदार्थ होगा। प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि ऑक्सीजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी होती है। तो जो ऑक्सीजन होता है उसके जो समस्थानिक होते हैं दो तीन चार एक में से राइट आंसर हो जाएगा दो। ऑक्सीजन के समस्थानिकों की संख्या होती है दो। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, दो प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? धातु के तार में जो विद्युत बहती है, करंट बहता है ना, <clears throat> तार में करंट लगता है, विद्युत बहती है तभी लगता है ना, विद्युत धारा बहती है, तो ये इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह के कारण होता है। Electron, flow of electron, flow of electron या इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह, ऑप्शन नंबर ए, इसके कारण विद्युत धारा तार में प्रवाहित होती है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। देख रहे हो क्वेश्चन कितने शानदार हैं दोस्तों। यदि आप में से कोई एमटीएस, सीटेट, रेलवे, एसएससी इन सब की तैयारी कर रहा है तो उसमें gk बहुत सारी आती है। और हमने आपके लिए जो क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं ना, जैसे कि अभी तो ये पचास क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं, ऐसे ही दस हजार क्वेश्चन छांटे हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। पटवारी, पुलिस, जितने भी एग्जाम हैं उनमें ये gk पूछी जाती है और ये gk के दस हजार क्वेश्चन एक साथ हमने इकट्ठे कर लिए हैं और इसकी पीडीएफ आप सभी को व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिस जिसको ये पीडीएफ चाहिए, तीन सौ रुपए की पीडीएफ है, लेकिन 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 हमारे सब्सक्राइबर को केवल और केवल सिर्फ हमारे चैनल पर निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार gk क्वेश्चन की पीडीएफ मिल रही है। जिसको भी पीडीएफ चाहिए, जो भी निन्यानवे रुपए पेमेंट करने में सक्षम है, बाकी तो आप यूट्यूब पर हम फ्री पढ़ाते ही हैं, जिसको पीडीएफ चाहिए एक साथ दस हजार क्वेश्चन की, तो वो फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट करके नीचे वाले दिए गए नंबर पर पेमेंट करके व्हाट्सएप पर पीडीएफ प्राप्त कर सकता है। अधिक जानकारी के लिए नंबर पर कॉल कर लेना, ये नंबर पूरे वीडियो भर आपको ये नंबर शो होगा, ठीक है। जिसको भी पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना, पूरे वीडियो भर आपको ये नंबर मिलेगा। जब भी आप फ्री हो स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, कॉल कर लेना। क्वेश्चन अगला है, जल सीसा मतलब वाटर ग्लास का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जो वाटर ग्लास होता है उसका रासायनिक सूत्र होता है Na2SiO3, option number A, Na2SiO3 क्या होता है? ये वाटर ग्लास या जल शीशा होता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ड्यूटेरियम के नाभिक में क्या होते हैं? ड्यूटेरियम के नाभिक में क्या होते हैं? ड्यूटेरियम आपको पता है भारी जल डी टू ओ बोला जाता है इसको, डी टू ओ पूछा जाता है, क्या बोला जाता है? ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ड्यूटेरियम ऑक्साइड माफ कीजिएगा, ड्यूटेरियम ऑक्साइड को भारी जल बोला जाता है डी टू ओ। और यहां पे सिर्फ ड्यूटेरियम की बात हो रही है तो ड्यूटेरियम के नाभिक में आपके एक न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, एक न्यूट्रॉन एक प्रोटॉन, ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा ड्यूटेरियम के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, हैदराबाद और सिकंदराबाद शहर किस झील के किनारे हैं? सबसे पहले तो याद रखो, हैदराबाद सिकंदराबाद को जुड़वा शहर भी कहा जाता है और हैदराबाद और सिकंदराबाद शहर ये आपके हुसैन सागर झील के किनारे है। ऑप्शन नंबर डी में हुसैन सागर झील रखा है इसके किनारे। प्लस एक क्वेश्चन और पूछा जाता है हैदराबाद को लेकर, किस नदी के किनारे बसा हुआ है हैदराबाद? तो हैदराबाद है मूसी नदी के किनारे। हैदराबाद किस नदी के किनारे है? मूसी नदी के किनारे। ये क्वेश्चन आता है हैदराबाद के बारे में, याद रखना, ठीक है। अब आप कमेंट करके बताओगे कि हैदराबाद कहां की राजधानी है? तेलंगाना या आंध्र प्रदेश या फिर कहीं की नहीं है? हैदराबाद कहां की राजधानी है? आप सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। देखते हैं आपको राज्य और राजधानी, आप जिस देश में रहते हैं, स्टूडेंट हो चाहे ना हो, बिना स्टूडेंट, जो स्टूडेंट नहीं हो उसको भी याद होना चाहिए कि आप में आपके 28 राज्य हैं, उन राज्यों की राजधानी क्या है। ये तो नॉर्मल मतलब बिल्कुल बेसिक gk कहलाता है। तो आप में से किस किस को याद है कि हैदराबाद जो है उसकी वो किसी की राजधानी है या नहीं, और यदि है तो किसकी, कमेंट करके बताना, ठीक है। काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? काकोलत जलप्रपात, तो काकोलत जलप्रपात ये बिहार के नवादा डिस्ट्रिक्ट, नवादा जिले में है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, नवादा जिला या नवादा डिस्ट्रिक्ट राइट आंसर है। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान किस राज्य में स्थित है? तो नेहरू पर्वतारोहण संस्थान ये आपका स्थित है कहां पर? उत्तराखंड। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, उत्तराखंड राइट आंसर है। भटकल बंदरगाह कहां पर है? तो जो भटकल बंदरगाह स्थित है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से कर्नाटक में ऑप्शन नंबर ए भटकल बंदरगाह स्थित है। Option number A Karnataka right answer है प्रश्न के लिए। चिराव बांस नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो चिराव बांस नृत्य, बाम्बू डांस, ये आपका संबंधित है बैम्बू डांस मिजोरम से। Option number B Mizoram right answer है। हजरत बल दरगाह कहां अवस्थित है? मध्य प्रदेश, गुजरात, जम्मू कश्मीर या उत्तराखंड? तो हजरत बल दरगाह ये आपकी जम्मू कश्मीर राज्य में है। Option number C Jammu Kashmir राज्य राइट आंसर है। भारत में प्रथम नगर पालिका की स्थापना कहां पर हुई थी? तो भारत में सबसे पहली नगर पालिका, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं चेन्नई, ऑप्शन नंबर बी सबसे पहली नगर पालिका की स्थापना की गई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। सहारिया किस राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है? तो सहारिया ये आपका असम का एक शास्त्रीय नृत्य है। Option number A Assam right answer हो जाएगा। नृत्य बहुत सारे पूछे जा रहे हैं, याद रखना कौन सा नृत्य किस राज्य से संबंधित है, बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं तो याद रखना। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल इनमें से कहां पर है? तो गोदावरी नदी जो है आपकी ये नासिक से इसका उद्गम स्थल है। Option number A Nashik Godavari नदी का उद्गम स्थल राइट आंसर है। भारत में पहली बार पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कहां पर हुई थी? तो सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था ये आपकी राजस्थान में इसकी शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर बी राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई थी।
केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान क्षेत्र कहां पर है, किस जिले में? चेन्नई, कटक, नासिक या बेंगलुरु? तो चा से चमड़ा, चा से चेन्नई, चमड़ा अनुसंधान केंद्र चेन्नई में है। ऑप्शन नंबर ए चेन्नई में है चमड़ा अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान केंद्र। अगला क्वेश्चन, तीर्थ स्थल अमरनाथ किस राज्य में स्थित है? तो तीर्थ स्थल अमरनाथ ये आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है अमरनाथ। ऑप्शन नंबर बी में जम्मू कश्मीर लिखा है और जम्मू कश्मीर बिल्कुल सही आंसर है। लोसुंग या लोसांग त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो लोसुंग त्योहार ये आपका मनाया जाता है सिक्किम राज्य में। कहां पर? सिक्किम में मनाया जाता है लोसांग त्योहार। ऑप्शन नंबर यहां पर अभी सिक्किम राज्य राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन, हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह किस शहर में है? मुंबई, पुणे, कोलकाता या दिल्ली? तो याद रखना हजरत निजामुद्दीन औलिया इनकी दरगाह है दिल्ली में। ऑप्शन नंबर डी दिल्ली में दरगाह है हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> विश्व शांति स्तूप कहां पर स्थित है? तो विश्व शांति स्तूप याद रहेगा, विश्व शांति स्तूप Rajgir. <clears throat> Option number B Rajgir में विश्व शांति स्तूप स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन इतने शानदार लेके आया हूं दोस्तों, अभी तक यदि आप में से कोई जो है जिसने लाइक नहीं किया तो आप जो है कृपया करके लाइक कर दीजिए हमारी इस मेहनत के लिए, पढ़ाई के लिए ही लाइक कर दीजिए भाई, आप जो पढ़ रहे हैं उसके लिए लाइक कर दीजिए, प्लीज लाइक जरूर कर देना। हर एक बच्चा जो अभी तक वीडियो देख रहा है प्लीज लाइक कर देना। बौद्ध का प्रथम तीर्थ केंद्र कुशीनगर किस राज्य में पड़ता है? तो बौद्ध का प्रथम तीर्थ केंद्र कुशीनगर ये आपका पड़ता है उत्तर प्रदेश राज्य में। Option number A Uttar Pradesh राज्य में कुशीनगर पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म कहां पर हुआ था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो थे ये आपके इलाहाबाद में जन्मे थे। ऑप्शन नंबर डी इलाहाबाद से संबंधित हैं जवाहरलाल नेहरू जी। मरमागांव बंदरगाह कहां पर स्थित है? गोवा, त्रिपुरा, कर्नाटक या हरियाणा? तो मरमागांव बंदरगाह ये आपका गोवा में स्थित है। Option number A Goa right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, जलीकट्टू खेल किस राज्य से संबंधित है? तो जलीकट्टू खेल ये आपका तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। ये जो है आपका ऑप्शन नंबर यहां पर भी तमिलनाडु राज्य राइट आंसर है। नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य ये किस राज्य में स्थित है? तो नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य ये आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। Option number C Arunachal Pradesh right answer है। उत्तर प्रदेश के बाद बड़ी संख्या में लोकसभा सांसदों को भेजने वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश के बाद देखें सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश में, उसके बाद आपका महाराष्ट्र आता है सेकंड नंबर पर। ऑप्शन नंबर बीस महाराष्ट्र सेकंड नंबर पर आता है।
इसरो का मुख्यालय कहां पर स्थित है? ऑप्शन है बेंगलुरु, शिलोंग, मुंबई या कोलकाता। तो इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए बेंगलुरु में इसरो का मुख्यालय स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, चार मीनार ये कहां पर स्थित है? चार मीनार, तो यहां पर राइट आंसर हो जाए चार मीनार के लिए अहमदाबाद, हैदराबाद, नई दिल्ली, जयपुर में से राइट आंसर है आपका हैदराबाद। चार मीनार हैदराबाद में है, ऑप्शन नंबर बी। कुरुक्षेत्र स्थल भारत के किस राज्य में पड़ता है? आपने महाभारत में कुरुक्षेत्र के बारे में सुना होगा, तो कुरुक्षेत्र जो है जिसका जिक्र महाभारत में किया गया है कहां है? तो यह हरियाणा राज्य में पड़ता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी हरियाणा राज्य राइट आंसर है। चंडीगढ़ में स्थित रॉक गार्डन के सृजनकर्ता इनमें से कौन थे? तो जो रॉक गार्डन है चंडीगढ़ में उसके जो सृजनकर्ता हैं वो हैं आपके Nek Chand. Option number A Nek Chand right answer हो जाएगा। पुष्कर झील कहां पर स्थित है? पानीपत, अजमेर, बनारस या पटना? तो पुष्कर झील ये आपकी अजमेर में स्थित है। Option number B Ajmer right answer है। मल्टी आर्ट केंद्र भारत भवन ये कहां पर है? तो भारत भवन मल्टी आर्ट केंद्र है और ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। Option number B Bhopal right answer है। गोलकुंडा का किला किस राज्य में स्थित है? तो गोलकुंडा किला जो पड़ता है ये आपका है आंध्र प्रदेश में। Option number D Andhra Pradesh में गोलकुंडा का किला है। असम में स्थित काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए फेमस है? हाथी, घोड़ा, गेंडा या बाघ? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है, तो ऑप्शन नंबर सी गेंडा राइट आंसर है। हैदराबाद किस नदी के तट पर है? मैंने आपको बता दिया है आंसर। अब आप कमेंट करके बताओगे, आपके सामने ऑप्शन है। इसी वीडियो को यदि आपने ध्यान से सुना होगा, ये आपकी एकाग्रता दिखाएगी कि आगे पाठ पीछे सपाट तो नहीं हो रहा। हैदराबाद किस नदी किनारे है? कमेंट करके बताओ। चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, मैंने इसी वीडियो में आपको बताया है। चलो मैं आपको दो ऑप्शन दे देता हूं, कृष्णा नदी या मूसी नदी। कृष्णा नदी या मूसी नदी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर बताओ। मेट्टूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो जो मेट्टूर बांध है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, यह बनाया गया है कावेरी नदी पर। ऑप्शन नंबर ए कावेरी नदी पर बना हुआ है मेट्टूर बांध। सात टापुओं के शहर के नाम से किसे जाना जाता है? सात टापुओं का शहर, तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा सात टापुओं का शहर मुंबई को। ऑप्शन नंबर डी मुंबई को सात टापुओं के शहर के नाम से जाना जाता है। अलमाटी बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो अलमाटी बांध जो बना है ये आपका बना है कृष्णा नदी पर। ऑप्शन नंबर बी कृष्णा नदी पर अलमाटी बांध बना हुआ है। Option number B right answer है। फूलों की घाटी चमोली भारत के किस राज्य में अवस्थित है? केरल, तमिलनाडु, उत्तराखंड या हरियाणा? तो फूलों की घाटी चमोली ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड राज्य में चमोली स्थित है।
मौन घाटी या साइलेंट वैली ये किस राज्य में स्थित है? तो मौन घाटी या साइलेंट वैली ये आपकी स्थित है केरल राज्य में। ऑप्शन नंबर ए, केरल राज्य में मौन घाटी या साइलेंट वैली स्थित है। हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो हुंडरू जलप्रपात ये आपका स्वर्ण रेखा नदी, ऑप्शन नंबर डी, स्वर्ण रेखा नदी पर हुंडरू जलप्रपात स्थित है। संगमरमर के लिए प्रसिद्ध मकराना क्षेत्र भारत के किस राज्य में पड़ता है? तो संगमरमर के लिए प्रसिद्ध मकराना क्षेत्र ये राजस्थान राज्य में पड़ता है। ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान राज्य। वैसे भी संगमरमर ज्यादा कहां होता है? तो राजस्थान में। याद रखने को धान का कटोरा के नाम से किसे जाना जाता है? तो धान का कटोरा यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार Chhattisgarh, option number D. Sriharikota Bharat के किस राज्य में स्थित है? Andhra Pradesh, option number D. जिसने भी Andhra Pradesh option number D लगाया था बिल्कुल सही आंसर है। बीच बीच में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, उसके आंसर कमेंट बॉक्स में देना। हम्पी का खंडहर किस राज्य में अवस्थित है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, बिहार या उत्तर प्रदेश। हम्पी के खंडहर की बात हो रही है तो हम्पी का खंडहर यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा। ये स्थित है आपका कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर यहां पर भी कर्नाटक राइट आंसर हो जाएगा हम्पी के खंडहर के लिए। बहुत शानदार क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तीन, महात्मा गांधी जलप्रपात या गरसोप्पा जलप्रपात। महात्मा गांधी जलप्रपात ये किस नदी पर स्थित है? शरावती नदी, नर्मदा, कावेरी, कृष्णा। ये अभी एसएससी में उठ के आया था क्वेश्चन और सीटेट में भी पूछा गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी जलप्रपात शरावती नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए शरावती नदी राइट आंसर है प्रश्न के लिए। उम्मीद करता हूं सबका सही क्या होगा। अगले क्वेश्चन के लिए, अगले चैलेंज के लिए बढ़े तो ये रहा अगला चैलेंज। कचारी जनजाति किस राज्य से संबंधित है? कचारी जनजाति पश्चिम बंगाल, केरल, मध्य, असम या उत्तराखंड। तो कचारी जनजाति ये संबंधित है असम राज्य से। ऑप्शन नंबर सी असम राज्य राइट आंसर हो जाएगा। मैंने आपसे कहा था कि बीच बीच में कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट देना आंसर। तो आपके लिए मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं कि असम की राजधानी क्या है, बताओ। चलो, असम राज्य की राजधानी क्या है? सभी स्टूडेंट के लिए एक क्वेश्चन है, ये होमवर्क समझ लीजिए, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए। असम राज्य की राजधानी क्या है, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, इडुक्की परियोजना किस नदी पर स्थित है? इडुक्की परियोजना कावेरी, कृष्णा, पेरियार या फिर तुंगभद्रा। तो जो इडुक्की परियोजना है ये आपकी संबंधित है पेरियार नदी से। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, पेरियार नदी सी में लिखा हुआ है ना, इससे संबंधित है इडुक्की परियोजना, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है आपसे अगले क्वेश्चन में कि मलयालम जो है ये किस राज्य की राज्य भाषा है? मतलब मलयालम कहाँ बोली जाती है मुख्यतः, किस राज्य में? तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश या कर्नाटक। <clears throat> सभी साउथ के ऑप्शन है और साउथ में ही बोली जाती है। और साउथ में बोली जाती है मलयालम आपकी किसमें? तो ये बोली जाती है आपकी केरल राज्य में। ऑप्शन नंबर बी जिस जिसको दिमाग में यदि आ रहा है तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
भारतीय वन अनुसंधान केंद्र ये कहां पर स्थित है? भारतीय वन अनुसंधान केंद्र देहरादून, हैदराबाद, भोपाल, लखनऊ। तो भारतीय वन अनुसंधान केंद्र जो है, वन अनुसंधान केंद्र है आपका देहरादून में। ऑप्शन नंबर ए देहरादून में भारतीय वन अनुसंधान केंद्र है। अगले चैलेंज पर बढ़ते हैं। अगला चैलेंज है आपको जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ये किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश या छत्तीसगढ़। मेरे हिसाब से सबका सही आंसर जाना चाहिए, कम से कम 90% स्टूडेंट का सही आंसर होगा और वो है आपका उत्तराखंड। आप में से जिसने उत्तराखंड आंसर सोचा है बिल्कुल सही है, एक नंबर आपके पक्के जिम कार्बेट नेशनल पार्क के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, तो एनरॉन पावर परियोजना ये किस राज्य से संबंधित है? एनरॉन पावर परियोजना ये आपकी यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। तो ये संबंधित है महाराष्ट्र से एनरॉन पावर परियोजना, ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र से संबंधित है। थीन बांध किस नदी पर स्थित है? नदियों के नाम दिए आपको सतलज नदी, झेलम नदी, रावी नदी और व्यास नदी। तो सत, सतलज, झेलम, रावी और व्यास, इनमें से जो थीन बांध है सोच लिया होगा आपने, राइट आंसर है। देखो किस किस का राइट है, रावी नदी ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। कोलार की खान किस राज्य में स्थित है? केजीएफ मूवी देखिए, केजीएफ बहुत लोगों ने देखी होगी, रॉकी भाई है ना, कई लोगों को फेवरेट भी होगी। तो कोलार की खान, कोलार गोल्ड फील्ड, केजीएफ का फुल फुल फॉर्म होता है कोलार गोल्ड फील्ड, और यहीं पे शूटिंग भी हुई है कोलार की खान में, सोने की खान थी ये। ये स्थित है आपकी कर्नाटक राज्य में। कहां पर है? तो कर्नाटक राज्य, ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक राज्य राइट आंसर है। दोस्तों जो नए लोग हैं उनको एक सूचना, पुराने लोगों को तो पता है, हमने दस हजार क्वेश्चन की पीडीएफ बनाई है, gk की पीडीएफ, जो पिछले तीस साल से बार बार आ रहे हैं सीटेट में, एसएससी सीजीएल, एमटीएस, एसएससी के सभी एग्जाम, रेलवे के सभी एग्जाम, ग्रुप डी वगैरह, एएलपी वगैरह, साथ ही साथ पटवारी, पुलिस, सभी एग्जामों में ये क्वेश्चन आ चुके हैं gk के, और आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें भी आ सकते हैं। दस हजार क्वेश्चन की एक पीडीएफ बनाई है जो कि व्हाट्सएप पर मिलेगी, जैसे व्हाट्सएप पर हम किताब पढ़ते हैं आप पढ़ सकते हो। और ये जो है पीडीएफ तीन सौ रुपए की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहे हैं तो आप सभी को निन्यानवे रुपए में दी जा रही है, क्योंकि सबके एग्जाम है तो हमने प्राइस ऐसा रखा है कि हर कोई ले सके। निन्यानवे रुपए में दस हजार gk के mcq मिलेंगे। पेमेंट कैसे करना है तो नीचे दिए गए नंबर पर फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं निन्यानवे रुपए का। और व्हाट्सएप पर मुझे स्क्रीनशॉट भेज देना। अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना, ये नंबर आपको पूरे वीडियो भर दिखेगा, जिसको भी चाहिए हो वो कॉल कर सकता है, पूरे वीडियो भर आपको ये नंबर दिखेगा, ठीक है, लास्ट में भी दिखेगा, कॉल कर लेना। क्वेश्चन है, प्लासी किस राज्य में स्थित है?
तो जो प्लासी है बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में से प्लासी स्थित है आपका पश्चिम बंगाल में। कहां पर स्थित है? पश्चिम बंगाल में स्थित है Plassey. Option number D Paschim Bengal right answer है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टार लगा लो, केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य ये कहां पर है? तो केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य ये आपका पड़ता है यहां पर, राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो राजस्थान राज्य, ऑप्शन नंबर ए राजस्थान राज्य में केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य है। अगला क्वेश्चन देखिए, Indian Institute of Sugar Technology कहां पर स्थित है? तो Indian Institute of Sugar Technology ये आपका स्थित है कानपुर में, option number C Kanpur Uttar Pradesh में स्थित है Indian Institute of Sugar Technology. चलो उत्तर प्रदेश की बात हो रही है तो कमेंट करके बताओ उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है। मैं आपको दो ऑप्शन दे देता हूं, लखनऊ या कानपुर। उत्तर प्रदेश राज्य की राजधानी क्या है? लखनऊ या कानपुर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इस प्रश्न का आंसर आपको देना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहां पर स्थित है? फेमस मंदिर याद कर लेना किस शहर में है। जैसे कि अभी आया था एग्जाम में आपको महाकालेश्वर मंदिर, महाकाल मंदिर किस जगह पर है, ये क्वेश्चन आ चुका है। आप में से जिस जिसको पता है कमेंट करके बताना महाकालेश्वर मंदिर के बारे में। बाकी मीनाक्षी, मीनाक्षी मंदिर आपका मदुरई में है, ऑप्शन नंबर यहां पर भी मदुरई में है मीनाक्षी मंदिर, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान अनुसंधान केंद्र इनमें से कहां पर स्थित है? तो केंद्रीय चावल अनुसंधान, अ, संस्थान जो है आपका ये स्थित है कटक में, ऑप्शन नंबर एक कटक में स्थित है केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि ममेलुक का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। यह भी स्टार लगा लो, क्वेश्चन है, हिस्ट्री का क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। ममेलुक का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो ममेलुक का शाब्दिक अर्थ होता है ऐसा दास जिसको जन्म देने वाले माता-पिता दास ना हो, मतलब सबसे पहले वो दास बना है, उसके माँ-बाप दास नहीं थे, वो खुद दास बना हो। ममेलुक का शाब्दिक अर्थ होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जो बृहदेश्वर, प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर है, उसका निर्माण राज राज प्रथम के द्वारा कराया गया था। यहां पर ऑप्शन नंबर सी में राजा राज प्रथम लिखा है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण इनके द्वारा कराया गया था। सेल्यूकस अपने राजदूत मेगस्थनीज को किस मौर्य राजा के दरबार में भेजा था? तो सेल्यूकस ने मेगस्थनीज को भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। Option number B Chandragupta Maurya के दरबार में सेल्यूकस ने मेगस्थनीज को भेजा था। किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम गायन के लिए राजद्रोह की संज्ञा दी गई थी? तो यदि कोई वंदे मातरम गायन जो करता था उसको राजद्रोह की संज्ञा स्वदेशी आंदोलन के दौरान दी गई थी। ऑप्शन नंबर बी स्वदेशी आंदोलन, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक इनमें से कौन थे? तो मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना की थी वो की थी आपकी चंद्रगुप्त मौर्य ने। Option number A Chandragupta Maurya के द्वारा मौर्य साम्राज्य की स्थापना की गई थी। निम्नलिखित में से किस राजवंश ने मगध पर सबसे पहले शासन किया था? तो मगध पर सबसे पहले शासन जो किया था वो किया था हर्यक वंश ने। किसने? हर्यक राजवंश ने मगध पर सबसे पहले शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने हरिजन नामक साप्ताहिक पत्रिका ये किस साल से स्टार्ट की थी, किस वर्ष स्टार्ट की थी? तो महात्मा गांधी जी ने हरिजन नामक साप्ताहिक पत्रिका निकाली थी, ये निकाली थी आपकी 1933 में। ऑप्शन नंबर 1933 में हरिजन नामक साप्ताहिक पत्रिका निकाली थी। गौतम बुद्ध को बोधि वृक्ष के नीचे किस उम्र में ज्ञान की प्राप्ति हुई? तो गौतम बुद्ध जी को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोधि वृक्ष के नीचे, ये भी एग्जाम में आता है कि किस वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, और उम्र थी उनकी 35 साल। ऑप्शन नंबर सी 35 साल, 35 ईयर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कालीकट किस शहर का पुराना नाम था? कालीकट जो नाम रखा गया था ये किस शहर का पुराना नाम था? तो कालीकट जो नाम रखा गया था ये था आपका कोझीकोड का पुराना नाम। वास्को डी गामा यहीं आया था, है ना, वास्को डी गामा। अच्छा, वास्को डी गामा ब्रिटिश था, डच था या पुर्तगाली? वास्को डी गामा किस देश का निवासी था, ब्रिटिश, डच या पुर्तगाली? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। कौन सा संगठन सीमा सड़क का निर्धारण और प्रबंधन करता है? तो सीमा सड़क का निर्धारण और प्रबंधन, जो बॉर्डर की जो सड़कें हैं, सीमा सड़क विकास बोर्ड उसको बनाता है। ऑप्शन नंबर ए, सीमा सड़क विकास बोर्ड उसको बनाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा कहां पर दी गई थी? तो स्त्रियां भी भिक्षुणी बन सकती थीं, यह अनुमति गौतम बुद्ध जी ने वैशाली में दी थी। Option number B Vaishali right answer है प्रश्न के लिए। प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी, तो सबसे पहले गुप्त शासक जिन्होंने परम भागवत की उपाधि धारण की थी वो थे आपके चंद्रगुप्त द्वितीय। ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय राइट आंसर है। आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर किससे बने थे, किससे बने हैं? तो आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर जो हैं ये आपके संगमरमर के बने हैं। ऑप्शन नंबर डी संगमरमर राइट आंसर है। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? तो चित्तौड़ का जो कीर्ति स्तंभ है ये राणा कुंभाजी ने बनवाया था। Option number B Rana Kumbhaji right answer है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वीराज चौहान राय पिथौरा के नाम से जाने जाते हैं, उनका मूल नाम क्या है?
तो जो पृथ्वीराज चौहान जी हैं वो थे आपके पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन नंबर सी। पहले क्या चलता था? प्रथम द्वितीय तृतीय, चंद्रगुप्त प्रथम चंद्रगुप्त द्वितीय, ऐसे ही पृथ्वीराज चौहान जी थे वो थे पृथ्वीराज तृतीय, ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। स्वतंत्रता आंदोलन में पहली बार जेल जाने वाले स्वतंत्रता संग्राम सेनानी बताइए। तो स्वतंत्रता आंदोलन में सबसे पहली बार जेल जाने वाले स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, उनका नाम था आपका बाल गंगाधर तिलक जी। सबसे पहले जेल गए थे स्वतंत्रता आंदोलन के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिया डिवाइडेड जो पुस्तक है इसके लेखक हैं आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जो कि हमारे सबसे पहले राष्ट्रपति भी रहे हैं। Option number B doctor Rajendra Prasad ji right answer है। आप में से किस किस को पता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी किस राज्य से संबंधित हैं, उनका राज्य क्या था, कहां पर जन्मे थे? दो ऑप्शन दे रहा हूं, उत्तर प्रदेश या बिहार, यूपी या बिहार, इनमें से कोई एक आंसर सही है, जिसको पता है कमेंट करके बताइए। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला आयोजन कहां हुआ था? तो अखिल भारतीय किसान सभा का सबसे पहला आयोजन लखनऊ में हुआ था। Option number C Lucknow right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, किस तिथि को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाया था? तो मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान दिवस ये मनाया गया था 23 मार्च 1940 को। ऑप्शन नंबर यहां पर डी 23 मार्च 1940 राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा का प्रधान स्रोत है? वाणिज्यिक कॉमर्शियल एनर्जी हम किससे प्राप्त करते हैं? प्राकृतिक गैस, कोयला, खनिज तेल या नाभिकीय ऊर्जा। तो सबसे ज्यादा कोयला, ऑप्शन नंबर बी, कोयले से जो है ऊर्जा एनर्जी प्राप्त की जाती है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी राइट आंसर हो जाएगा। ओजोन परत मुख्यतः कहां अवस्थित है? तो ओजोन परत जो है ये कौन से स्फीयर में पाई जाती है? तो ये स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी स्ट्रेटोस्फीयर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। तो स्ट्रेटोस्फीयर मतलब होता है आपका समताप मंडल, ठीक है, हिंदी में भी याद रखो समताप मंडल राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर का मतलब। अगला क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत किस महाद्वीप के देशों में पाया जाता है? देखा गया है। तो सबसे ज्यादा प्रतिशत जनसंख्या वृद्धि हो रही है भैया एशिया में, चीन और इंडिया, यही दो तो सबसे नंबर पर वन पे और टू पे हैं। <clears throat> ऑप्शन नंबर बी एशिया में जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत है। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो नागार्जुन सागर परियोजना ये कृष्णा नदी पर अवस्थित है। ऑप्शन नंबर डी कृष्णा नदी राइट आंसर हो जाएगा। बुक्सा बाघ परियोजना ये किस राज्य में है? तो बक्सा या बुक्सा बाघ परियोजना ये आपकी है पश्चिम बंगाल राज्य में। ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल राज्य में है ये बाघ परियोजना। एग्जाम कई बार एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है, मतलब गलत दी गई है?
तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो उत्तर कोरिया की राजधानी सियोल नहीं है। उत्तर कोरिया की राजधानी सियोल नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी प्रश्न के लिए गलत आंसर दिया गया है। तो सियोल जो है दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल, उत्तर कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग और दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल, याद रखिएगा। पृथ्वी तल की आयु लगभग कितनी पुरानी मानी जाती है? तो पृथ्वी तल की आयु लगभग जो है 4.6 मिलियन वर्ष, 4.6 मिलियन वर्ष मानी जाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर है। बेगई क्या है? बेगई क्या है? तो जो बेगई है ये पश्चिम एशिया की एक जनजाति है। ऑप्शन नंबर ए पश्चिम एशिया की जनजाति है बेगई जनजाति, याद रखिएगा। भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हुए हैं, समुद्री तटरेखा से लगे हुए हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है 7 8 9 10, तो टोटल 9 राज्य हैं। ऑप्शन नंबर सी टोटल 9 राज्य हैं जो कि समुद्री तटरेखा से लगे हुए हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। राजीव गांधी राष्ट्रीय पुरस्कार, राष्ट्रीय युवा विकास संस्थान कहाँ पर है? तो राजीव गांधी राष्ट्रीय युवा विकास संस्थान ये आपका पड़ता है तमिलनाडु राज्य में। ऑप्शन नंबर ए में तमिलनाडु राज्य लिखा है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। नंदा देवी चोटी किस भाग में है? तो नंदा देवी चोटी जो है ये आपका पड़ता है कुमाऊं हिमालय का भाग। कौन सा भाग है? कुमाऊं हिमालय का भाग पड़ता है। ऑप्शन नंबर यहां पर D Kumaon Himalaya right answer है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च पर्वत पल्याण शिखर, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सैंडल पीक, सैंडल पीक किधर है, किधर स्थित है इनमें से? तो जो सैंडल पीक है ये आपका यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा, ये है उत्तरी अंडमान। ऑप्शन नंबर डी उत्तरी अंडमान में सबसे ऊंची चोटी है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की। याद रहेगा एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली है? अरावली, सतपुड़ा, अजंता या सह्याद्री? तो अजंता पर्वतमाला ये केवल एक ही राज्य में है, बाकी सभी अलग-अलग राज्यों में भी फैली हुई हैं। अब आपको कमेंट करके बताना कि अजंता की पहाड़ियां किस राज्य में पड़ती हैं, अजंता पर्वत श्रेणी किस राज्य में है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप देंगे। हिमालय का विस्तार अराकान योमा ये कहां पर है? तो हिमालय का विस्तार अराकान योमा ये हमारे पड़ोसी देश म्यांमार तक फैला हुआ है। अराकान योमा कहाँ की पर्वत चोटी है? तो म्यांमार की, और ये हिमालय पर्वत ही है, उसका विस्तार वहां तक हुआ है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य इनमें से कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो याद रखिएगा नर्मदा और ताप्ती के मध्य सतपुड़ा श्रेणी स्थित है, सतपुड़ा की पर्वतमाला स्थित है नर्मदा नदी और ताप्ती नदी के बीच। आप कि निम्नलिखित वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट माना जाता है? सही जवाब क्या था? तो इसका सही जवाब था आपका eucalyptus, option number D. Eucalyptus क्या करता है, आसपास जितना भी पानी रहता है ना उन सबको निचोड़ लेता है, उन सबको निचोड़ लेता है। तो यूकेलिप्टस जो है ये पर्यावरण के लिए संकट माना जाता है।